हेलो एवरीवन सो ये आपकी स्टील स्ट्रक्चर की थर्ड क्लास है, ठीक है? तो आज का जो टॉपिक है, वो है हम लोग का परमिसिबल स्ट्रेस इन रिवेट दूसरा टॉपिक है some important terms and definition third topic है type of joint fourth topic है आपका टैक रिवेटिंग फिफ्थ टॉपिक है आपका rivet value and its efficiency six topic है आपका pattern of riveted joint seven topic है आपका फेलियर ऑफ़ रिवेट जॉइंट ठीक है? तो पिछली क्लास में आप लोग रिवेट टाइप ऑफ़ रिवेट और इसकी क्लासिफिकेशन पढ़ लिए थे तो क्लासिफिकेशन में आप लोग एक चीज़ पढ़े होंगे कि क्लासिफिकेशन बेस्ड ऑन मेथड मतलब कौन सा हम लोग रिविट के लिए मेथड यूज़ कर रहे हैं और कहाँ पर हम लोग उसे अप्लाई कर रहे हैं मतलब क्या, कहाँ पर आप रिविटिंग कर रहे हो। तो पहला आपका पावर ड्रिवन शॉप रिविट मतलब कि अगर मशीन की मदद से हम लोग शॉप में रिविट कर रहे हैं तो हैंड की मदद से शॉप में रिविट कर रहे हैं तो फ़ील्ड में अगर रिविट कर रहे हैं हॉट ड्रिवन रिविट मतलब रिविट को गर्म करके अगर हम लोग कर रहे हैं कोल्ड ड्रिवन रिविट मतलब रूम टेम्परेचर पे कर रहे हैं। तो इसी के आधार पर इसका परमिसिबल स्ट्रेस का क्लासिफिकेशन भी होता है। तो ये जो परमिसिबल स्ट्रेस क्लासिफिकेशन है, या अभी इसके बाद जो भी हम पढ़ने जा रहे हैं कोडल वो सारे आपके कोडल प्रोविज़न है। वो कोड से ही आए हैं, उसमें कोई भी वैल्यू इधर उधर की नहीं है, सब कोड से ही लिखा गया और वो कोड जो है आपका इंडियन स्टैंडर्ड है, केवल इंडिया के लिए वैलिड है। ठीक है? तो पहला हम लोग देखते हैं पावर ड्रिवन शॉप मतलब अगर मशीन की मदद से शॉप में करते हैं तो तो अब एक्सियल स्ट्रेस की वैल्यू कितनी होगी? 100 न्यूटन पर एम स्क्वायर शेयरिंग में कितना होगा? 100 न्यूटन पर एम स्क्वायर और बेयरिंग में कितना होगा? 300 न्यूटन पर एम पर एम स्क्वायर अगर वही मशीन की मदद से फ़ील्ड में करते हैं तो एक्सियल में 90 शेयरिंग में 90 बेयरिंग में 270 अगर हैंड की मदद से कर रहे हैं फ़ील्ड में तो 80 80 और 250 तो ये आपका परमिसिबल स्ट्रेस इन रिवेट हो गया। ये आपका I S eight hundred two thousand seven के हिसाब से है, ठीक है? फिर नेक्स्ट टॉपिक है आपका सम इंपॉर्टेंट डिफिनेशंस कौन कौन सी है? पहला है आपका नॉमिनल डाया ऑफ़ रिविट तो इसको हम लोग कैसे दिखाएँगे? डी से। और होता क्या है ये? ये होता है डाया ऑफ़ शैंक जैसे आप लोग पढ़े होंगे रिविट में बताया था कि रिविट इस तरह होता है शुरू में, ये इसका हेड होता है, ये होता है शैंक तो इसका जो डाया होगा वही होगा आपका नॉमिनल डाया ऑफ़ रिविट अगर क्वेश्चन में नॉमिनल डाया ऑफ़ रिविट नहीं दिया है तो हम लोग अनविन फॉर्मूला है, उसकी, उसमें क्या है? डाया को डिफाइन किया गया है six point zero five under root T जिसमें टी जो है वो थिकनेस ऑफ़ प्लेट है। और अगर टी हम हम लोग एम mm में ले रहे हैं तो यहाँ पर ये जो पूरा डाया है वो एम mm में आएगा। तो डी की वैल्यू क्या हो जाएगी? यानी नॉमिनल डाया क्या हो जाएगा? Six point zero five under root two under root T याद रखना ये अनविन फॉर्मूले से आया है।
ठीक है? फिर नेक्स्ट है आपका ग्रॉस डाया। तो ग्रॉस डाया क्या होता है? सपोज़ कर लो ये आपका नॉमिनल डाया है और इस तरह से आपका रिविट है सॉरी प्लेट है और इसमें ये होल है। इसमें आपको रिविटिंग करना है तो आप क्या करोगे? पहले ये रिविट इंसर्ट कर दिए प्लेट में और ये आपका डाया ऑफ़ होल है। इस तरफ़ से एक सपोर्ट लगाओगे और दूसरी तरफ़ से आप हैमरिंग करोगे ताकि ये क्लोज हो जाए रिविट मतलब रिविटिंग हो जाए। तो जब आप इसको एक तरफ़ से रखोगे, दूसरी तरफ़ से मारोगे तो ये क्या करेगा? ये अपने आप को एक्सपेंड करेगा अंदर की तरफ़। तो सपोज़ कर लो इनिशियल में ये गैपिंग थी और लास्ट में ये फाइनल गैपिंग हो गई। तो ये जब जब इसका डाया बढ़ जाएगा रिविट के बाद तो फाइनल में ऐसा आएगा, ये आपकी प्लेट हो गई, ये ऊपर का जो पहले से हेड प्रेजेंट था और ये बाद में जो हेड बना रिविट के बाद ये वो है। तो ये जो एक्चुअल डाया आया बाद में, इसी को बोलते हैं ग्रॉस डाया। तो ये क्या होगा, dia after riveting is done. जब रिविटिंग हम लोग कर लेंगे तो जो उसका डाया होगा वही ग्रॉस डाया कहलाता है, या तो इसे डाया ऑफ़ होल भी बोल सकते हैं। <clears throat> ठीक है, तो डाया ऑफ़ होल को फाइंड आउट कैसे करें? अगर नॉमिनल डाया मतलब शैंक का जो डायमीटर अगर 25 mm से कम है या उसके बराबर है तो जो डाया ऑफ़ होल होगा वो नॉमिनल डाया प्लस 1.5 और ये पूरी वैल्यू mm में आएगी। और वही अगर 25 से बढ़ गया डाया तो हम लोग डी प्लस टू करेंगे। ठीक है, ये बात याद रखना। फिर नेक्स्ट है आपका पिच। तो उससे जानने से पहले ये जान लो कि अगर ये मान लो कोई प्लेट है, उसमें हम लोग ये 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 सब रिविट प्रोवाइड कर रखे हैं और इस डायरेक्शन में लोड लग रही है, मतलब लॉन्गिट्यूडनल डायरेक्शन में लोड लग रही है, कैसी भी हो, टेंसाइल हो, कंप्रेसिव हो, जो भी लोड हो, लॉन्गिट्यूडनल डायरेक्शन में अगर लोड लग रहा है तो पिच जो कि हम स्मॉल पी से दिखाएँगे वो क्या होगा? तो पिच को डिफाइन करते हैं कि सपोज कर लो ये एक रेविट है और ये एक रेविट है, तो सेंटर टू सेंटर डिस्टेंस, मतलब इसके सेंटर से इससे सेंटर तक का डिस्टेंस पिच कहलाएगा। ठीक है, तो अगर मान लो लोड, ये लोड है और ये उसके पैरेलल डिस्टेंस है, ये लोड है और ये डिस्टेंस पैरेलल है, इन दोनों में अगर ये पैरेलल डिस्टेंस निकालते हैं तो वो पिच कहलाएगी। मतलब इस रेविट और इस रेविट के बीच का ये, इसको एक्सटेंड करो तो इस रेविट और इस रेविट के बीच का डिस्टेंस पिच कहलाएगा लोड के पैरेलल। और अगर इस रेविट और इस रेविट के बीच में ये वाला डिस्टेंस देखोगे, ये वाला डिस्टेंस, तो ये देखो लोड के परपेंडिकुलर है, तो इससे हम लोग गॉज डिस्टेंस बोलेंगे, जिसे हम लोग स्मॉल जी से भी दिखाएँगे। तो पिच क्या होगा? Parallel to load, centre to centre distance between two adjacent pitch. और गॉज डिस्टेंस क्या होगा? Perpendicular to load, centre to centre distance between two adjacent pitch.
ठीक है, तो ये पिच हो गया, ये गॉज हो गया। अब एज डिस्टेंस क्या होगा? तो प्लेट के कॉर्नर से पहले रिविट का सेंटर के बीच का डिस्टेंस, मतलब प्लेट के कॉर्नर से और ये रिविट के सेंटर के बीच का डिस्टेंस, चाहे इस डायरेक्शन में हो और चाहे इस डायरेक्शन में हो, ये एज डिस्टेंस कहलाएगा। प्लेट के कॉर्नर से पिच के सेंटर का बीच का डिस्टेंस, ये या ये, ये सब आपका एज डिस्टेंस कहलाएगा। इसे हम लोग स्मॉल ई से दिखाएँगे। फिर रेविट लाइन और गॉज लाइन क्या होती है? तो सपोज कर लो ये एक इमेजिनरी लाइन है, एक यहाँ है, एक यहाँ, एक यहाँ, ये तीनों सेम लाइन में है। अगर इन तीनों का सेंटर कनेक्ट करोगे तो एक लाइन बनेगी जिसे हम लोग रेविट लाइन बोलेंगे। ठीक है, जैसे ये है, इन दोनों को कनेक्ट करोगे तो ये इसकी रेविट लाइन हो गई, इन दोनों को कनेक्ट करोगे तो ये इसकी रेविट लाइन हो गई। तो बेसिकली आप सेम लाइन की अगर रिविट कनेक्शन को एक इमेजिनरी लाइन से ज्वाइन करते हो तो वो रिविट लाइन कहलाएगी। और अगर आप इस तरह दे रहे हो, जैसे एक यहाँ एक यहाँ, मतलब बीच में आप एक गैप छोड़ दिए, तो यहाँ से लेके यहाँ तक का जो पिच होगा वो स्टैगर्ड पिच कहलाएगा, जिसे हम लोग एस से दिखाएँगे। और अगर ये आपका डायगोनल में है, यहाँ से लेके यहाँ तक का जो डिस्टेंस होगा वो डायगोनल पिच होगा। ठीक है, फिर ये हो गया आपका सेकेंड टॉपिक। नेक्स्ट टॉपिक है आपका टाइप ऑफ जॉइंट। जॉइंट कितने प्रकार के होते हैं? तो अगर मान लो आप एक प्लेट ये रखे और उसी के नीचे ये प्लेट दूसरा, तो ये क्या होगा, यहाँ से यहाँ तक ओवरलैप हुआ, मतलब एक के ऊपर एक रखा गया तो उसे ओवरलैपिंग कहेंगे। तो अगर इस तरह को हम जॉइंट में ऐसे रिविट से जोड़ रहे हैं तो इसे लैप जॉइंट बोलते हैं। ठीक है, और अगर हम लोग एक प्लेट ये और एक प्लेट ये रख रहे हैं इस तरह से, तो अब हम इसको तो ऐसे जोड़ नहीं सकते और ना ही इसको ऐसे जोड़ पाओगे, क्योंकि अगर ऐसे जोड़ोगे तो प्लेट अलग हो जाएगी, तो इसलिए हम लोग एक कवर देते हैं। तो अगर केवल एक तरफ रहा, चाहे ऊपर या नीचे किसी भी तरफ रहा, तो अगर हम लोग कवर एक तरफ दे रहे हैं तो वो होगा आपका सिंगल कवर बट जॉइंट। याद रखना B U double T, B U double T butt joint. और अगर दोनों साइड प्लेट रहा तो उसे हम लोग डबल कवर बट जॉइंट बोलेंगे। ठीक है, फिर आपका नेक्स्ट टॉपिक है टैक रिविटिंग। टैक रिविटिंग क्या होता है? सपोज कर लो ये आपका बीम है और ये कॉलम है। ठीक है, तो एक कॉलम में जो आप रिविट कनेक्शन प्रोवाइड करोगे जोड़ने के लिए, ये आपकी टैक रिविटिंग कहलाएगी। और ये कैसा होगा, इस तरह से एक एंगल इधर होगा, एक एंगल और एक एंगल ये इधर होगा। तो ये आपका बीम हो गया, ये बीम को इससे जोड़ दिया और ये दोनों को आपस में जो जोड़ोगे ये आपकी टैक रिविटिंग है। ठीक है, तो टैक रिविटिंग का क्या होता है, इसे स्ट्रेच रिविट भी बोलते हैं। तो which is use to make the section act as a tension. इसका काम क्या है कि इस जो सेक्शन है इसको टेंशन टेंशन सेक्शन बनाने के काम में आता है और बकलिंग को अवॉइड करने के काम में आता है कंप्रेशन मेंबर में। अगर आप किसी भी चीज को ऐसे दबाओगे तो वो क्या करेगा, बक्कल करना चालू कर देगा, तो उसको अवॉइड करने के लिए भी हम यूज करते हैं। ठीक है, अब इन दोनों के बीच में पिच कितना दिया जाए, ये पी डिस्टेंस कितना दिया जाए, तो वो कोड ने डिफाइन किया है और वो कुछ इस तरह है। पिच आप अगर कंप्रेशन का केस है तो 12T और 200 mm इन दोनों में वैल्यू जो भी कम होगी वो पिच दोगे। याद रखना टी क्या है, थिकनेस ऑफ प्लेट है।
ठीक? और अगर टेंशन मेंबर हुआ तो 16 टी और 200 mm इन दोनों में से जो भी वैल्यू कम होगी वो पिच दे दोगे। ठीक है? अब ये तो हो गया, आप पिच दे सकते हो। कितना ज़्यादा पिच दे सकते हो तो मैक्सिमम पिच भी आपके डिफाइन है। मैक्सिमम पिच कितना है आपका? 32 टी और 300 mm इन दोनों में से जो कम होगा वो आपकी मैक्सिमम पिच दे सकते हो। ठीक है? और वही अगर मान लो टी सेक्शन है, इस तरह का सेक्शन है, उसमें अगर देना हो तो टी सेक्शन चैनल सेक्शन के केस में अगर टेंशन मेंबर हुआ तो मैक्सिमम पिच आप थाउज़ेंड एम mm दे सकते हो, और अगर कंप्रेशन मेंबर हुआ तो मैक्सिमम पिच आप 600 सौ mm दे सकते हो। इससे ज़्यादा आप पिच नहीं दे सकते। ठीक? फिर नेक्स्ट टॉपिक है आपका रिविट वैल्यू क्या होती है और एफिशिएंसी क्या होती है। तो इसको ऐसे समझो, मान लो इस पे आप लोड लगा रहे हो पी तो ये पी क्या करेगा? प्लेट बियर करेगा और ये सारे रिविट भी बियर करेंगे। ठीक है? तो सपोज़ कर लो एक rivet P one maximum load bear कर सकता है। मतलब पी वन से अगर हम एक्सीड करें तो वो रिविट टूट जाएगा। ठीक है? तो मैक्सिमम ये लोड जो है पी बियर करेगा। तो यही इस रिविट की स्ट्रेंथ होगी। मैक्सिमम लोड जितना आप बियर कर सकते हो वही आपकी स्ट्रेंथ हो सकती, वही आपकी स्ट्रेंथ होगी और वही रिविट वैल्यू भी कहलाएगी। तो रिविट वैल्यू क्या है? Maximum force which rivet can withstand safely मतलब वो सेफ्टी के साथ मैक्सिमम फोर्स जो रेजिस्ट कर जाएगा, वही उसकी रिविट वैल्यू कहलाएगी और वही उसकी स्ट्रेंथ भी कहलाएगी। ठीक? फिर नेक्स्ट है आपका एफिशिएंसी तो एफिशिएंसी क्या होता है? एफिशिएंसी होता है स्ट्रेंथ ऑफ़ रिविटेड जॉइंट मतलब जो रिविट्स की जॉइंट है, जो जॉइंट्स है वो उसकी स्ट्रेंथ तो वो कैसे निकालते हैं, वो नेक्स्ट क्लास में देखेंगे। और upon strength of solid plate जो सॉलिड प्लेट की स्ट्रेंथ होगी इंटू हंड्रेड वही उसकी एफिशिएंसी कहलाएगी। ठीक? फिर ये हो गया आपका टैक रिविट और रिविट वैल्यू और एफिशिएंसी नेक्स्ट है आपका पैटर्न इन रिविट जॉइंट मतलब जो रिविट जॉइंट दोगे, उसमें कोई ना कोई पैटर्न फॉलो करोगे तो कौन कौन से पैटर्न है वो देख लो। तो सपोज़ कर लो आपका ये एक प्लेट है, ये एक प्लेट है, इसमें अगर ये करोगे तो ये सिंगल लाइन में होगा और या तो दो दोगे। तो सपोज़ कर लो ये आपका एक प्लेट हो गया और ये आपका दूसरा प्लेट हो गया, एक के ऊपर ओवरलैप किया है। तो अगर आप इस तरह दिए, इस तरह इस तरह कई सारा दिए तो ये आपका चेन रिवेटिंग कहलाएगा। इस तरह मतलब चार का एक, चार का भी दो दियो, चार का आप चार दे सकते हो, एक लाइन इधर, एक लाइन इधर तो ये हो गया आपका चेन रिवेटिंग और वही आप अगर अल्टरनेट दे रहे हो इस तरह इस तरह तो इसे जिग जैग पैटर्न और स्टैगर्ड पैटर्न भी बोलते हैं। क्यों? क्योंकि ये जिग जैग फॉर्म में है। ठीक? और अगर आप इस तरह दे रहे हो मतलब पहली लाइन में चार, फिर तीन, फिर दो, फिर एक, चार, तीन, दो, एक मतलब इस शेप में तो ये आपका डायमंड रिविट कहलाएगा। ठीक है? तो जिस भी आप पैटर्न में दोगे, वो वो डिफाइन है। चेन रिवेटिंग दे सकते हैं या जिग जैग दे सकते हैं या डायमंड रिवेट दे सकते हैं। ठीक है? अब उसके बाद आपका लास्ट टॉपिक है तो लास्ट टॉपिक में क्या है आपका?
फेलियर ऑफ़ रिविट जॉइंट मतलब रिविट जॉइंट कैसे कैसे, किस किस केस में फेल हो सकते हैं। तो उसमें पहला केस है कि अगर हम लोग का रिविट फेल कर गया, याद रखना दो केस बनते हैं, एक तो रिविट फेल करे, एक तो प्लेट फेल करे। तो पहला क्या केस है कि अगर रिविट फेल करता है तो रिविट फेल कब करेगा? मतलब जैसे मान लो, जैसे ये रबड़ है और ये पेन है तो या तो ये रबड़ फटेगा या तो ये पेन फटेगा अगर हम लोग लोड लेते हैं, ठीक है? तो अगर रबड़ की स्ट्रेंथ प्लेट से कम हुई तो पहले रबड़ फटेगा, और अगर प्लेट की स्ट्रेंथ रबड़ से प्लेट से कम, रबड़ से कम हुई तो पहले प्लेट फटेगा। उसी तरह अगर जो हम लोग रिविट का मटेरियल है, या कह सकते हो कि ग्रेड है रिविट का, अगर वो कम हुआ प्लेट से तो पहले रिविट फटेगा, और अगर प्लेट की ग्रेड कम हुआ रिविट से तो पहले ग्रेड प्लेट फटेगी, ठीक है? तो अगर मान लो पहले पहले में क्या है, आपका रिविट फेल कर गया तो इसका मतलब क्या हुआ कि रिविट का ग्रेड कम है। तो उसमें क्या होगा, पहला केस है आपका सीयर फेलियर। तो पहला फेलियर क्या होगा, सीयर फेलियर। इसमें क्या करेगा, रिविट बीच से टूट जाएगा, ऐसे टूट जाएगा रिविट, ठीक है, रिविट टूट जाएगा। और वही अगर बियरिंग फेलियर है तो ये क्या होगा, रिविट है तो ये बीच आपका सर्कुलर शेप में होता है, तो ये सर्कल के बजाय कोई भी शेप ले लेगा, ओवल ले लेगा, हेक्सागन, ऑक्टागन, मतलब कोई भी एक अनडिजायरेबल शेप ले लेगा। तो अगर ऐसा फेलियर हुआ तो बियरिंग फेलियर ऑफ रिविट कहलाएगा। तो दो केस हैं इसमें, पहला है शेयरिंग फेलियर जिसमें बीच से टूट जाता है, दूसरा आपका बियरिंग फेलियर शेप चेंज कर लेता है। अब नेक्स्ट तरह का फेलियर जो रिविट जॉइंट में मिलेगा वो है आपका फेलियर ऑफ प्लेट, यानी प्लेट फेल कर गई। तो इसका सीधा से यही मतलब है कि ग्रेड ऑफ प्लेट जो है रिविट के प्लेट से कम है, ठीक। तो इसमें जो फेलियर होगा वो पहला फेलियर है आपका शियर फेलियर ऑफ प्लेट। इसका मतलब क्या है, ये मान लो, इसका मतलब ऐसे समझो, ये आपका पहले कनेक्शन है, आप इस पे लोड अप्लाई कर रहे हो, तो सपोज कर लो ये आपका 10 एम mm की दूरी पर है शुरुआत में, और ये बढ़ के 20 एम mm की दूरी पर पहुँच गया। तो यहाँ से ये यहाँ तक है, मतलब ये पूरा हिस्सा ये फाड़ता हुआ आया होगा, ये पूरा गैप आता हुआ होगा, ठीक है। तो इसी को हम लोग बोलते हैं शियर फेलियर ऑफ प्लेट, मतलब प्लेट का शियर फेलियर हो गया, पहले यहाँ था फिर यहाँ पहुँच गया, ठीक। नेक्स्ट है आपका स्प्लिटिंग फेलियर ऑफ प्लेट। मतलब क्या है, आप जैसे पहले स्प्लिटिंग फेलियर ऑफ प्लेट में ऐसे समझो, ये जैसे आपका ये इनिशियल में ऐसा था, मतलब यहाँ पर कहीं था, और फिर लोड के कारण ये क्या हुआ, ये प्लेट आगे खिंचती गई खिंचती गई, मतलब ये खिंचता गया, तो ये क्या करेगा, इसको फाड़ता गया। मतलब इस तरह से पहले था, प्लेट इस तरह से थी और यहाँ पर आपका रिविट लगा था, फिर जैसे जैसे इसको ये आगे की तरफ खींचता गया, ये ये आगे बढ़ता गया, ये ऐसे फटता गया, इस तरह स्प्लिट हो गया। तो यही आपका स्प्लिटिंग फेलियर ऑफ प्लेट। फिर नेक्स्ट है आपका बियरिंग फेलियर ऑफ प्लेट। तो बियरिंग फेलियर ऑफ प्लेट में क्या होगा, प्लेट जो है इस तरह शेप में आ जाएगी। जैसे जैसे मान लो ये आपकी प्लेट है, यहाँ पर आपका बोल्ट था, अब जैसे जैसे खींचोगे, ये अपना शेप ऐसे चेंज करेगा। फटेगा नहीं, इस तरह फटेगा नहीं। अगर फट गया तो स्प्लिटिंग हो गया, अगर फटा नहीं, ये अपना शेप बस ऐसे चेंज कर गया, सिकुड़ता गया सिकुड़ता गया। जैसे मान लो ये है, आप इसको ऐसे खींचते गए खींचते गए खींचते गए तो ये ऐसे सिकुड़ता गया। तो अगर इस तरह का फेल्योर कहलाएगा तो वो होगा आपका बेयरिंग फेल्योर ऑफ़ प्लेट ठीक है? फिर नेक्स्ट है आपका tearing failure of plate tearing failure of plate में क्या होगा? इस तरह मान लो आपका कनेक्शन है तो ये क्या होगा? ऐसे बीच से फट जाएगा तो ये दो हिस्सों में टूट जाएगा। ठीक है? तो फेल्योर आपका यहाँ पर याद रखना फेल्योर ऑफ़ रिविट जॉइंट कैसे कैसे होते हैं? पहला फेल्योर है आपका रिविट अगर फेल्योर हुआ तो। अगर रिविट फेल्योर हुआ तो इसमें दो केस है shearing failure of rivet bearing failure of rivet shearing में क्या होगा? बीच से टूट जाएगा बेयरिंग में क्या होगा? उसका जो शेप है वो चेंज हो जाएगा। नेक्स्ट है आपका फेल्योर ऑफ़ प्लेट अगर प्लेट फेल कर गया तो उसमें क्या होगा? पहला शेयरिंग फेल्योर मतलब बोल्ट यहाँ से यहाँ आएगा और ये पूरा गैप क्रिएट कर देगा। दूसरा आपका स्प्लिटिंग फेल्योर ऑफ़ प्लेट मतलब जो प्लेट है वो दो हिस्सों में ऐसे टूट जाएगी। बेयरिंग फेल्योर ऑफ़ प्लेट मतलब प्लेट अपना शेप ऐसे चेंज कर लेगा। टेयरिंग फेल्योर ऑफ़ प्लेट ये बीच से कट जाएगा, ठीक है? तो आज की क्लास में इतना ही है। नेक्स्ट क्लास में हम देखेंगे कि ये सब फेल्योर को कैसे हम लोग ओवरकम कर सकते हैं, क्या हम लोग करें, कितना डिस्टेंस रखें एज डिस्टेंस कितना पिच रखें ताकि ये सब फेल्योर ना आए, ठीक है? फिर उसके बाद हम लोग न्यूमेरिकल स्टार्ट करेंगे, ठीक है क्लास? फिर आज की क्लास में बस इतना ही। Thank you.